मत्यप्रदेश सरकार के द्वारा सराब विक्री के लिए बकाइदा दुकानों का ठेका दिया जाता है लेकिन आपकारी विभाग की लापरवाही के कारण ऐसे भी अवैसराब विक्रेता सामने देखने को मिल रहे हैं जिनके द्वारा ना लाइसेंस लिया जाता है और ना ही क को मिल रहा है जिसके कारण खुले आम अवैज जहरेली सराप की बिक्री की चा रही है आपको बता दें कि अवैज सराप की बिक्री ऐसे चल रही है जैसे कोई सराप ठेकेदार लाइसेंस लेकर सराप थी दुकान संचालिक कर रहा है आपको बता दें कि ग्राम पंचाय सगौन एबं गढ़वा गाओं के ग्रामवासियों ने सतना स्पी को ग्यापन दिया है कि हमारे छेत्र में अवैज रूप से विक्री हो रही है सराब की दुकान को जल्द से जल्द बंद कराएं नहीं तो हम यही पर अंसन में बैठेंगे जैसा कि ग्रामिडों ने बताया है कि यहां पर तीन स्कूल संचालित हैं वही पर अवैज रूप से सराब की दुकान भी संचालित हो रही है इसके बाद भी जिम्मेदार अधिकारियों के गारा चुपी साधी जा रही है सराबियों के गारा वही पर अभधर बातों के प्रयो से जल्द बंद कराने की मांगी है। कर दिये हैं इसकी कोई सुनवाई नहीं हुई क्या चाहते हैं अगर ऐसा ही चलता रहा है तो हम जन बच्चे को लेकर वहीं अंसन करेंगे इसलिए कि वहाँ सरापी के नस्फोरी करते हैं और पंद्रा मीटर 20 मीटर के अंतर सरकारी स्कूल है विद्याल है चोटे-चोटे बच हूँ कहां से हैं मैं गड़वा से हूँ मेरा नाम मिस्टर रोहित चिंग है